नमस्कार, स्वागत है झारखंड और देश दुनिया की बड़ी खबरों में। झारखंड के कई जिलों में भारी बारिश की संभावना। झारखंड के कई जिलों में भारी वर्षा का ऑरेंज, जी हां, ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम केंद्र के अनुसार झारखंड के किसानों के लिए अच्छी खबर है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में अगले दो दिनों में भारी बारिश की संभावना है। ऐसे में बारिश की उम्मीद लगाए बैठे किसानों को बड़ी राहत मिलने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार शनिवार को नॉर्थ बंगाल की खाड़ी और गंगेटिक वेस्ट बंगाल के ऊपर बना साइक्लोनिक सर्कुलेशन अब लो प्रेशर एरिया में तब्दील होकर उत्तर उत्तर पश्चिम दिशा में बढ़ रहा है। इसका असर नॉर्थ ओडिशा, गंगेटिक वेस्ट बंगाल और झारखंड के ऊपर पड़ेगा। इसके प्रभाव से ही अगले दो दिनों तक झारखंड में अच्छी बारिश होने की संभावना है। झारखंड में दागी जमीन दलालों को जेल भेजने के साथ जिला बदर की तैयारी। झारखंड में अब उत्तर प्रदेश मॉडल की तरह ही दागी जमीन दलालों पर शिकंजा कसने की तैयारी चल रही है। एक से अधिक मामले के आरोपी जमीन दलालों को पुलिस न केवल जेल भेजेगी बल्कि उन्हें जिला बदर भी करेगी। इसके लिए राजधानी रांची पुलिस की ओर से ऐसे जमीन दलालों की लिस्ट तैयार की जा रही है। खबरों को माने तो फर्जी एग्रीमेंट बनाकर दलाल अपने गुर्गों के साथ ज़मीन पर कब्जा करते हैं। लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। कब्जा करने के दौरान मारपीट करते हैं और ज़मीन पर पहले से बनाई गई चार दीवारी भी गिरा देते हैं। इस तरह से एक से अधिक मामले जिन दलालों पर दर्ज हैं उनका नाम लिस्ट में शामिल किए जा रहे हैं। इसके बाद उन दलालों को पुलिस गिरफ्तार कर जेल भेजेगी। देश के युवाओं को फ्री में मिलेगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ट्रेनिंग। अब भारत में भी एआई की ट्रेनिंग के लिए सरकार कई तरह के प्रोग्राम लेकर आ रही है। इसी क्रम में विश्व युवा कौशल दिवस के मौके पर शनिवार को केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने एक नए और ख़ास प्रोग्राम को शुरू किया। इसमें भारतीय भाषाओं में बिना कोई शुल्क लिए ही एआई की ट्रेनिंग दी जाएगी। इस कार्यक्रम को एआई फॉर इंडिया 2.0 नाम दिया गया है। यह प्रोग्राम स्किल इंडिया और जीयूवीआई का एक जॉइंट वेंचर भी है। भारत सरकार के इस खास ऑनलाइन एआई ट्रेनिंग प्रोग्राम को राष्ट्रीय व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण परिषद और आईआईटी मद्रास से मान्यता मिली हुई है। इस खास ऑनलाइन एआई ट्रेनिंग प्रोग्राम को नौ भारतीय भाषाओं में शुरू किया गया है।
अब डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के बाद ही बनाया जाएगा आधार कार्ड। अब लोगों के लिए नए आधार कार्ड बनने से पहले सरकार उनसे जुड़े दस्तावेजों की जांच करेगी। डॉक्यूमेंट के सत्यापन के बाद ही आधार कार्ड बनाए जाएंगे। स्टेट गवर्नमेंट पोर्टल के माध्यम से इसका वेरिफिकेशन किया जाएगा। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी UIDAI द्वारा राज्य सरकार का पोर्टल तैयार किया जा रहा है। दस्तावेजों के सत्यापन के लिए डेढ़ महीने की अधिकतम समय सीमा तय की गई है। राष्ट्रीय सुरक्षा के हित में केंद्र सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के निर्देश पर नए आधार पंजीकरण में किसी तरह की धोखाधड़ी को रोकने के लिए यह नई व्यवस्था लागू की जा रही है। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने दस्तावेज सत्यापन के लिए अधिकतम 45 दिनों का समय तय किया है। डेढ़ माह के भीतर जिन आवेदकों के सत्यापन की प्रक्रिया पूर्ण नहीं की गई, उनके आधार कार्ड निर्गत कर दिए जाएंगे। पीएम किसान के लाभार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी, इस दिन करोड़ों किसानों के अकाउंट में आएगी चौदहवीं किस्त। पीएम किसान योजना के लाभार्थियों को जल्द ही चौदहवीं किस्त के पैसे आ जाएंगे। इस योजना के लाभार्थियों के लिए यह एक बड़ी खबर है। बता दें कि करोड़ों किसानों के खाते में इसी महीने चौदहवीं किस्त के पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। सरकार ने किसानों को किस दिन तक पैसे मिल जाएगी, इसकी भी सूचना दे दी है। मीडिया की खबरों को माने तो 28 जुलाई को देश के लगभग 9 करोड़ किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। PM Modi direct benefit transfer यानी डीबीटी के जरिए अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए ट्रांसफ़र करेंगे। बता दें कि पीएम किसान योजना की तेरहवीं किस्त 27 फरवरी को कर्नाटक से जारी की गई थी। पीएम किसान से जुड़े लाभार्थियों का इंतज़ार इस महीने के अंत में ख़त्म हो जाएगा और सभी के खातों में उनकी राशि आ जाएगी। हाल ही में पीएम किसान पोर्टल पर फॉर्म्स कॉर्नर में लाभार्थी के लिए एक ऐप को लॉन्च किया गया है। अब किसान अपने मोबाइल पर पीएम किसान मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रांस के बाद अब दुबई में भी कर सकेंगे देसी यूपीआई का इस्तेमाल। दुनिया भर में देसी यूपीआई का जलवा है। पीएम मोदी फ्रांस की यात्रा के बाद दुबई यात्रा के लिए रवाना हुए। दुबई पहुंचते ही देश को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। फ्रांस के बाद अब यूएई में भी भारतीय यूपीआई का इस्तेमाल हो सकेगा। पिछले दो दिनों में दो देशों में यूपीआई इस्तेमाल की मंजूरी से बड़ी कामयाबी मिली है। यूपीआई के लिए यूरोपियन यूनियन के बाद दुबई के दरवाजे भी खुल गए हैं। बता दें, इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी और यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद के बीच एमओयू साइन हुआ है, जिसके बाद अब दुबई में भी यूपीआई का सिक्का चल सकेगा। इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने कारोबारी लेन देन भारतीय रुपए में शुरू करने और यूपीआई को दुबई में तत्काल प्रभाव से पेमेंट के इस्तेमाल के लिए दुबई के डिजिटल पेमेंट मोड आईपीपी से जोड़ने को लेकर सहमति जताई है। अब आप घर बैठे देख सकेंगे अपनी पीएफ पासबुक। देश के वे सभी लोग जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, उनके लिए ईपीएफओ बहुत मायने रखता है। ईपीएफओ प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के सबसे अहम जरिया माना जाता है। ईपीएफओ उमंग ऐप के जरिए सभी सुविधाएं अपने सब्सक्राइबर को प्रदान करता है। इसी क्रम में ईपीएफओ ने अपनी एक और सेवा उमंग ऐप पर भी उपलब्ध कराई है। ईपीएफओ के प्रमुख संसाधनों में पीएफ, ईपीएफ और ईडीएलआई है। ईपीएफओ के ये तीनों समाधान बड़े काम के हैं, जिन्हें आप बड़ी आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। अपने सब्सक्राइबर्स की सहूलियतों को देखते हुए ईपीएफओ लगातार प्रक्रिया आसान करता रहा है। हर महीने कर्मचारियों की सैलरी का हिस्सा ईपीएफ के तौर पर जमा होता है। वहीं कंपनी की ओर से हर महीने कर्मचारी के ईपीएफ अकाउंट में योगदान दिया जाता है। इस तरह कर्मचारियों के पीएफ खाते में अच्छी रकम इकट्ठी हो जाती है। कर्मचारियों की इस जमा रकम पर ईपीएफओ द्वारा बढ़िया ब्याज भी मिलता है। देश में धीरे धीरे बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले। भारत में लगातार कोविड 19 के एक्टिव मामलों में गिरावट दर्ज की गई है। 16 जुलाई 2023 को सक्रिय मामलों की संख्या 1432 के आसपास बनी हुई। 15 जुलाई 2023 की सुबह 8 बजे केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में एक्टिव मामलों की संख्या 1408 थी, जबकि 14 जुलाई को इनकी संख्या एक हज़ार तीन सौ छियानवे दर्ज की गई थी। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटों में उनसठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि 34 लोग कोविड 19 से रिकवर हुए हैं। पिछले 24 घंटों में महामारी से एक की मौत हुई है। देश में कोविड 19 से मरने वालों का आंकड़ा पाँच लाख इकतीस हज़ार नौ सौ पंद्रह पर पहुंच गया है। इससे पहले 15 जुलाई को चौवन नए मामले सामने आए थे, जबकि 14 जुलाई को बावन नए मामले मिले थे, जबकि 1 नवंबर 2022 को 1046 नए मामले सामने आए थे। केरल अभी भी सक्रिय मामलों में, जी हाँ, मामलों के मामले में सबसे ऊपर है। इसके बाद पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में मामले सक्रिय हैं। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार चीन में कोरोना संक्रमितों की संख्या नौ दशमलव नौ तीन करोड़ पर पहुंच गई है, जबकि अब तक एक लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह लोगों की मौत हो चुकी है। चीन ने पिछले सात दिन के दौरान दो हज़ार तीन सौ लोगों में संक्रमण की सूचना दी है। ट्विटर बताएगा कि प्रोफाइल पेज व्यू से कितनी हुई कमाई। एलन मस्क ने कहा है कि बहुत जल्दी micro blogging platform Twitter profile page use views से होने वाली इनकम को शेयर करेगा। इस संबंध में जानकारी देते हुए मस्क ने लिखा, जल्द ही हम प्रोफाइल पेज व्यू से विज्ञापन राजस्व साझा करेंगे, जिससे भुगतान लगभग दो गुना हो जाता है। जी हाँ, दो गुना हो जाना चाहिए। ध्यान दें, केवल वेरीफाइड यूजर्स के व्यूज़ ही गिने जाते हैं, अन्यथा बोर्ड द्वारा व्यू काउंट में घोटाला करना मामूली सी बात है। मस्क ने कहा कि हम वेरीफाइड यूजर्स के लिए रेट लिमिट 50 प्रतिशत तक बढ़ा देंगे, कुछ घंटों के भीतर प्रभावी हो जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि शुक्रवार को ही ट्विटर ने कंटेंट क्रिएटर्स के लिए एक नया एड्स रेवेन्यू शेयरिंग प्रोग्राम भी शुरू करने की घोषणा की है। कंपनी की इस घोषणा के बाद कई यूजर्स ने अपने अकाउंट से ट्वीट करते हुए बताया कि ट्विटर ने उन्हें कितना पे आउट किया। उन्होंने मस्क को ध्यान धन्यवाद देते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मिले मैसेज के स्क्रीनशॉट भी पब्लिकली शेयर किए।